नमस्कार दोस्तों, मैं हूं SPSINGH और आप देख रहे हैं SPL STUDY. जी हां, आजकल अंग्रेजी कितनी इंपॉर्टेंट हो गई है इसको आप अच्छे तरीके से जानते हैं। आपने कुछ लोगों से कहते सुना होगा, अंग्रेज चले गए और अंग्रेजी छोड़ गए। पहले अंग्रेज खून चूसते थे, अब अंग्रेजी खून चूसती है। अब अंग्रेजी खून चूसे या ना चूसे, काम तो हमें अंग्रेजी से रोज ही पड़ता है। चाहे हमें ऑनलाइन काम करना हो, चाहे किसी नौकरी के इंटरव्यू के लिए जाना हो, या फिर किसी दूसरे रोजमर्रा के कामों में इस्तेमाल होने वाली अंग्रेजी। जी हाँ, अंग्रेजी बोलना कितना इम्पोर्टेंट है ये सभी अच्छे तरीके से जानते हैं। और अगर आपको अंग्रेजी बोलना नहीं आता है तो आप बहुत से कामों में पीछे रह जाएंगे। आपको बहुत सी जगह पर जाने में शर्म आती होगी, लोगों के साथ खड़े होने में भी आपको हो सकता है झिझक महसूस होती हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको केवल पांच ऐसी टिप्स बताऊंगा, यानी पांच ऐसी बातें बताऊंगा जिनसे आप बिना किसी कोर्स के अंग्रेजी बोलना सीख सकते हैं। जी हाँ, आप खुद कहेंगे कि हाँ, अंग्रेजी बोलना आसान है और आप भी इसे बोल सकते हैं। अंग्रेजी आजकल कितनी आवश्यक हो गई है ये तो आपको पता ही चल गया है, लेकिन आप अंग्रेजी सीखेंगे कैसे? तो इसका नंबर एक टिप है आपका माहौल। जी हाँ, अगर आप अंग्रेजी बोलना सीखना चाहते हैं तो आपको अपना माहौल अंग्रेजी बनाना होगा। जी हाँ, जैसे एक छोटा बच्चा अपनी मातृभाषा, जैसे हम हिंदी बोलते हैं, हमें बचपन से ही हिंदी बोलना आता है क्योंकि हमारे आसपास का माहौल हिंदी होता है। हमारे आसपास के सभी लोग हिंदी बोलते हैं और हम उनको सुन सुनकर हिंदी बोलना सीख जाते हैं, जिसके लिए ना तो हम कभी हिंदी व्याकरण पढ़ते हैं और ना ही संज्ञा सर्वनाम का ज्ञान लेते हैं, फिर भी हम फर्राटेदार हिंदी बोल लेते हैं। यही करना है आपको अंग्रेजी के साथ। सबसे पहले आपको अपना माहौल अंग्रेजी बनाना है। अंग्रेजी माहौल बनाने के लिए आप अपने ही जैसे लोगों के साथ रहें जो दूसरे लोग भी अंग्रेजी बोलना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं। दूसरा, अंग्रेजी मूवी देखें, अंग्रेजी गाने सुनें और भी बहुत सी चीज़ें हैं, न्यूज़पेपर वगैरह, हर चीज़ अंग्रेजी में ही पढ़ें, उन्हें कभी हिंदी में ट्रांसलेट करने की कोशिश ना करें। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। जितना आपको समझ में आता है उतना ही ठीक है, आपको उसे हिंदी में ट्रांसलेट करके ज़्यादा समझने की आवश्यकता नहीं है।
नंबर दो पर आता है बच्चों की तरह सीखें। जैसे एक छोटा बच्चा बिना किसी ग्रामर, बिना किसी व्याकरण या बिना किसी दूसरी प्रैक्टिस के हिंदी बोलना सीखने का प्रयास करता है, ऐसे ही आपको अंग्रेजी बोलना सीखने का प्रयास करना है। ऐसा नहीं है कि आप पहले हिंदी को सीखें उसके बाद उसकी अंग्रेजी बनाएं, यानी शब्दों को जोड़ने की आवश्यकता नहीं है। जैसे मान के चलिए मैं यहाँ अंग्रेजी सीख रहा हूँ तो मुझे इसका कोई TRANSLATION बनाने की जरूरत नहीं है। अगर आपसे कोई पूछता है कि आप क्या कर रहे हो तो बस आप सीधा बोल दो I learn English, इतना ही काफी है। इसमें पूरा सेंटेंस बनाने की जरूरत ही नहीं है। जी हाँ, तो इसे कहते हैं बच्चों की तरह सीखना। सामने वाला तो समझ ही गया कि आप क्या कहना चाहते हैं। अंग्रेजी बोलने में और लिखने में यही सबसे बड़ा अंतर है। अंग्रेजी बोलना आसान है, लिखना कठिन है, क्योंकि लिखने में हमें ग्रामर के रूल्स का भी ध्यान रखना होता है, लेकिन अंग्रेजी बोलने में ऐसा कोई ग्रामर का रूल आपको ध्यान नहीं रखना है। मान के चलिए आप पेप्सी पी रहे हो, आपको अंग्रेजी में बोलना है कि आप पेप्सी पी रहे हो, I drink Pepsi, सीधा बोल सकते हैं I drink Pepsi, drink Pepsi, या फिर कोई पूछता है तो सीधा पेप्सी। यानी कुल मिला के सामने वाले को समझ में आ जाना चाहिए कि आपको उसे जवाब क्या दिया है। जी हाँ, तो इस तरीके से भी आप अंग्रेजी बोलना सीख सकते हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पर आता है प्रैक्टिस करें। आप जितनी हो सके उतनी ज्यादा आपको प्रैक्टिस करनी है, जोर जोर से बोलने की, जोर जोर से चिल्ला चिल्ला कर बोलिए। अपने मन ही मन प्रैक्टिस करने की गलती मत करना, क्योंकि मन ही मन प्रैक्टिस करने वाले कभी अंग्रेजी बोलना नहीं सीख पाते। आपको जो भी प्रैक्टिस करनी है खूब चिल्ला चिल्ला के, बेशक अकेले में कर सकते हैं। कोई अगर ये समझता है कि आप पागल हो गए हो तो कोई बात नहीं, उसे समझने दो, क्योंकि अंग्रेजी आपको सीखनी है। अगर लोगों के डर से या झिझक की वजह से आप अपना काम बंद कर देंगे तो क्या आप सफलता पा पाएंगे? नहीं, कभी आपको सफलता नहीं मिलेगी। तो हमें कभी भी लोगों से नहीं डरना है, हमें जो काम करना है वो करना ही है। नंबर चार पर आता है वाक्य न बनाएं। कभी भी अंग्रेजी बोलते समय आपको वाक्य बनाने की जरूरत नहीं है और ना ही उनका हिंदी TRANSLATION करने की। आप जैसी भी टूटी फूटी अंग्रेजी बोल सकते हैं उसी को बोलिए, अपने जैसे लोगों के साथ उस अंग्रेजी को बोलिए। लोग आपकी मजाक बनाते हैं तो उसमें डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप अभी अंग्रेजी बोलना सीख रहे हो, आप परफेक्ट नहीं हो। तो इस बात का भी आपको विशेष ध्यान रखना है। नंबर पांच और लास्ट, हमारा सबसे कठिन काम होता है अपने अंदर से अंग्रेजी का डर निकालना।
अगर आपके अंदर से एक बार अंग्रेजी का डर निकल गया तो फिर आप फर्राटेदार अंग्रेजी बोल सकते हैं। तो अंग्रेजी कोई हवा नहीं है, कोई शेर नहीं है जो आपको खा जाएगा। आप बड़े ही आराम से अंग्रेजी को सीख सकते हैं। उसके लिए आप अपने सामने आईना लगा लें और आईने में देख देख के खुद के साथ ही बात करें। इससे आपके अंदर का डर निकल जाएगा और डेली बेसिस पर अंग्रेजी की प्रैक्टिस करेंगे तो आप अंग्रेजी बोलना सीख भी जाएंगे। ये तो केवल शुरुआत वीडियो था जो मैंने आपको बताया है। अगर आप वाकई अंग्रेजी सीखना चाहते हैं और पूरा कोर्स इंग्लिश स्पीकिंग का करना चाहते हैं तो मैं इस चैनल पर आपको A to Z English course करा सकता हूं, जिससे आप फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना तो सीख ही जाएंगे, साथ में उसे लिखना भी सीख जाएंगे और अंग्रेजी के द्वारा आप ऑनलाइन काम करके पैसे भी कमा पाएंगे। जी हाँ, तो आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। अगर ज़्यादा लोग मुझे कमेंट में लिखकर बताएंगे कि वो अंग्रेजी सीखना चाहते हैं तो मैं वन बाई वन आपकी अंग्रेजी की क्लास लेना शुरू कर दूंगा। एक महीने के अंदर आप फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना सीख जाएंगे। आशा करते हैं आज की वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल S P L study को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे हमारी आगे आने वाली प्रत्येक वीडियो आपको मिलती रहे। इसी के साथ नमस्कार।